पिछले कुछ समय से आमादी पार्टी पर यारोप लग रहे हैं कि आमादी पार्टी मुसलिम समाज के साथ खड़ी नहीं होती, मुसलिम समाज के लिए स्टैंड नहीं लेती है लेकिन इन सब के बीच में अर्विंद केजरिवाल अपने मुसलिम विधायक अमारतुला खान के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं अमारतुला खान जिनके घर पर मंगलवार को एडी ने रेड की 12 घंटे की उस्ताच की तो सबसे पहले आमादी पाटी आमारतुला खान के समर्थन में आई रागव चटाने बकाइदा प्रेस कॉनफरेंस की और उसके बाद अब जो आमारतुला खान आमादी पाटी के ओखला के विधायक हैं वो दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल के घर पहुँचे हैं और उनसे मिलने के लिए वो यहां आए हैं मुलाकात करने के लिए आए हैं और अमानतुल्ला खान से मुलाकात के बाद अब अर्विन के जिवाल अमानतुल्ला खान के साथ साजा प्रेस कॉन्फेंस के लिए आ गए हैं। आम अदमी पार्टी को कुचल दिया जाए, खतम कर दिया जाए। जैसे हमारी सरकार बनी 2015 में, 2016 में इन्होंने शुंगलू कमीटी बिठाई। उसके बाद मोदी जी ने हमारे MLs के उपर जूटे जूटे केस करने चालू कर दिया है। हमारे आम आदमी पार्टी के MLs पे अभी तक 170 से जादा केस कर चुके हैं, 170 से जादा। और उनमें 140 से जादा केसे में जज्जमेंट आ चुके हैं, जिसमें सारे जज्जमेंट मोदी जी के खिलाफ हैं। सारे जज्जमेंट हमारे पक्ष में आई हैं कि जूटा केस किया गया, हमारे MLs के खिलाफ जूटी अफ़ायर की गई, जूटी गिरफतारी की गई, गलत गिरफतारी की गई। उसके बाद इन्होंने पिछले दो साल से हमारे मंत्रियों को और सीनियर निताओं को गिरफतार करना चालू किया। इन्होंने सतिंद्र जैन को गिरफ़तार किया, इन्होंने मनीज सिसोदिया को गिरफ़तार किया, इन्होंने संजय सिंग को गिरफ़तार किया, इन्होंने कलमानतुल्लाख खान के याँ एडी की रेड की, मामला चूँकि कोट में है मैं सब जुडे से मैं जादा नहीं बोलूँगा अगर आपने मनीस सुदिया के केस में पिछले हफ़ते सुप्रीम कोट में जो सुनवाई हुई अगर आपने वो सुनवाई सुनी हो तो जिस तरह से जज बार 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 उनसे एक ही सवाल पूछ रहे थे कि कोई तो सबूत दो कोई तो सबूत दो इन लोगों के पास एक भी सबूत नी था मने से सुधिया के खिलाब तो इसका मतलब सारे के सारे के से जूटे किये जा रहे हैं कल जो अमानतुल्ला खान के यहां रेड हुई वो भी एक तरह से जिस तरह से आम आदमी पार्टी को खतम करने के लिए मोदी जी की पूरी मुही में उसी का एक खिस्सा है आज तक एक नए पैसे का कहीं कोई हेरा फेरी नहीं निकली मैं नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज करता ह करनी एक नए पैसे का मैं चैलेंज करता हूं एक नए पैसे का अगर आपको कहीं कुछ मिला हो अगर मिला हो ता आपको लगता है ने कूछ फोड़ देते मोदी जी कहीं कुछ नहीं मिला हूं तो यह थी साजा प्रेस कॉंफरेंस मुख्यमंत्री अरविन केज्डिवाल और आमादी पार्टी के विधायक अमान तुले हुए हैं उसी की कोशिश का ये एक अगला पार्ट बताया जिसके तहत अमानतुला खान के उपर ED की रेड हुई दिली से अपने कैमरा सही होगी आजम सिद्धिकी के साथ मैं शरच चर्मा इंडिटी मेंडिया